माननीय सदस्यगण, अत्यंत दुख के साथ मुझे सभा को अपने पूर्व साथी के निधन के बारे में सूचित करना है। श्री पी एम सुब्बा सिक्किम के सिक्किम संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से सातवीं Lok Sabha के सदस्य थे। श्री पी एम सुब्बा का निधन छियासी वर्ष की आयु में 27 जून 2024 को गंगटोक, सिक्किम में हुआ। माननीय सदस्यगण, दिनांक 19 मई 2024 को एक दुखद घटना में, दुर्घटना में इस्लामी ईरान गणराज्य के राष्ट्रपति महामहिम डॉक्टर सैयद Ebrahim Raisi और उनके साथ विदेश मंत्री डॉक्टर होसेन अमीर अब्दुल्ला हियान तथा अन्य ईरानी पदाधिकारियों का निधन हो गया। ये सभा इस दुर्भाग्यपूर्ण हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इस्लामी गणराज्य ईरान के राष्ट्रपति महामहिम डॉक्टर सैयद Ebrahim Raisi, विदेश मंत्री डॉक्टर होसेन अमीर अब्दुल्लाहियान तथा अन्य वरिष्ठ पदाधिकारियों के निधन पर ईरान की सरकार और वहां की जनता के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करती है। माननीय सदस्यगण, मुझे यह सूचित करना है कि तंजानिया संयुक्त गणराज्य के द्वितीय राष्ट्रपति महामहिम अल्लोज अली हसन मिमिनी का 29 फरवरी 2024 को दार एस सलाम तंजानिया में निधन हो गया। राष्ट्रपति के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने दो बार भारत की यात्रा की तथा भारत और तंजानिया के मध्य घनिष्ठ संबंध स्थापित करने के लिए उल्लेखनीय योगदान दिया। ये सभा तंजानिया संयुक्त गणराज्य की सरकार और वहां की जनता के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करती है। माननीय सदस्यगण, मुझे सभा को मलावी गणराज्य के उपराष्ट्रपति महामहिम डॉक्टर साउलो क्लास चिलिमा के निधन के बारे में सूचित करना है। डॉक्टर साउलो क्लास चिलिमा एक अर्थशास्त्री थे जिन्होंने दो बार मलावी के उपराष्ट्रपति पद को सुशोभित किया। ये सभा मलावी की सरकार और वहां की जनता के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करती है। माननीय सदस्यगण, 23 जून का दिन आतंकवाद के इतिहास में सबसे काले दिन के रूप में याद किया जाएगा। इस दिन टोरंटो और वैंकूवर से उड़ान भरने वाले एयर इंडिया के दो विमानों को आतंकवादियों द्वारा निशाना बनाया गया था। आयरलैंड में ए आई वन एट टू कनिष्क में विस्फोटक के कारण तीन सौ उनतीस निर्दोष लोगों ने अपनी जान गंवाई थी, जबकि जापान में ऐसी ही एक और बड़ी तबाही टल गई, लेकिन इसमें भी दो अन्य लोगों की मृत्यु हो गई। ये घटनाएँ इस बात का स्मरण कराती है कि विश्व को आतंकवाद और हिंसक चरमपंथ के प्रति शून्य सहिष्णुता क्यों बरतनी चाहिए। इसे किसी प्रकार से क्षमा नहीं किया जा सकता, न ही न्यायोचित ठहराया जा सकता। अब ये सभा दिवंगत आत्माओं की स्मृति में कुछ देर मौन रहेगी।